तो फाइनली इस बार हमें चैप्टर 4 के बारे में काफी कुछ पता चला है, क्योंकि अगर आप लोग मेरी वीडियो देखते हो तो आपको पता होगा कि उसमें मैंने बताया था कि PoppyPlaytime chapter 4 का एक ट्रेलर हमें देखने को मिलेगा एंड फाइनली वो ट्रेलर आ चुका है। और इस ट्रेलर में हमें चैप्टर 4 के बारे में काफी कुछ पता चला है, जैसे कि चैप्टर 4 का लोकेशन क्या क्या होगा एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज चैप्टर 4 का मेन विलन भी रिवील हो चुका है। एंड ये चैप्टर 4 का मेन विलन जैसा कि हम सोच रहे थे उससे काफी ज्यादा अलग है। तो अगर आप चैप्टर 4 का वेट कर रहे हो तो आपको इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं एक एक करके सभी स्क्रीनशॉट के बारे में जो हमें देखने को मिले हैं इस ट्रेलर में। तो सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो एक एंट्री पैसेज की, जहां से PoppyPlaytime chapter 4 start होगा। एंड आप लोग इसका एनवायरनमेंट देख सकते हो कि कितना ज्यादा क्रीपी और डरावना लग रहा है, क्योंकि चैप्टर 4 का लोकेशन फैक्ट्री के काफी ज्यादा नीचे डीप में होने वाला है। एंड आप लोग इसी रास्ते से इस गेट के अंदर जाओगे इस फैसिलिटी में। एंड हमें दूसरा स्क्रीनशॉट देखने को मिलता है एक कॉरिडोर का। एंड ये कॉरिडोर आपको तब देखने को मिलेगा जब आप उस गेट से अंदर आओगे। एंड ये बस एक नॉर्मल सा कॉरिडोर है, लेकिन जो अगले स्क्रीनशॉट है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। तो इस स्क्रीनशॉट में हम देख पाते हैं एक काफी बड़ा हॉलवे, जहां पे हमें आने जाने के लिए दो दरवाजे देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहला जो गेट है जो हम सामने देख सकते हैं, जो दिखने में काफी ज्यादा नॉर्मल भी है, लेकिन उसके बगल में जो दूसरा दरवाजा यानी गेट है उसे देखकर ऐसा लगता है कि वो किसी अंडरग्राउंड फैसिलिटी का गेट हो या किसी अंडरग्राउंड फैसिलिटी का लिफ्ट हो, जिस लिफ्ट को हम यूज करके नीचे से ऊपर आते हैं। और हमें ये देखने को मिलता है ये बड़ा सा हॉलवे, जहाँ पे सामने 3 से 4 स्क्रीन यानी कंप्यूटर है और ऊपर की तरफ 2 कैमरे लगे हुए हैं और दीवार पे एक काफी बड़ा पैटर्न बना हुआ है। एंड ये पैटर्न काफी अजीब है, क्योंकि हमने तीनों चैप्टर में ये पैटर्न हमें कहीं भी देखने को नहीं मिला है या इससे रिलेटेड कोई सा भी पैटर्न जो हमें अजीब लगे, क्योंकि चैप्टर 4 फैक्ट्री के काफी ज्यादा नीचे होगा और ये गेम काफी ज्यादा डार्क होने वाला है। तो ये सोचने वाली बात है कि अंडरग्राउंड में इतना बड़ा हॉलवे और इतना अच्छा हॉलवे क्यों बनाया। एंड यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए कैमरे भी लगे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह है कि कहीं पर भी यह दीवार पे ब्लड लगा हुआ नहीं है और ना फैला हुआ है और ना यहाँ पे मरे हुए टॉयज देखने को मिले। तो ये हो सकता है कि ये एक सीक्रेट जगह हो जिससे सभी एक्सपेरिमेंट टॉय पे नजर रखा जाए। एंड जो मैं अगले स्क्रीनशॉट देखने को मिलता है उसमें हम देख पाते हैं यहाँ पे किसी टाइप का लॉकर है जिसमें एक्सपेरिमेंट को रखा जाता है। एंड ये वो जगह होगा जहाँ पे बच्चों पे एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन सभी एक्सपेरिमेंट को इन सभी लॉकर में रखते हो, ताकि वो उन सभी एक्सपेरिमेंट पे नजर रख पाए कि एक्सपेरिमेंट करने के बाद उनमें क्या क्या बदलाव हो रहे हैं। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा होगा जिसमें ब्रॉन पे एक्सपेरिमेंट किया जाता है और फिर उस पे एक्सपेरिमेंट करने के बाद एक लॉकर या चैम्बर में डाल देते हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड ये वही चैम्बर है जो हमें इस स्क्रीनशॉट में देखने को मिला है। एंड जो हमें अगला लोकेशन देखने को मिलता है वो लोकेशन काफी ज्यादा अलग और टाइट सिक्योरिटी वाला चैम्बर है।
एंड ऐसे चैम्बर में उन सभी टॉयज को रखा जाता है जो हद से ज्यादा खतरनाक हो। एंड ये खतरनाक एक्सपेरिमेंट हमें देखने को भी मिलता है एक काफी अंधेरे जगह पर, जहां पे ऊपर से दीवार से लाइट आ रहा होता है। तब हमें देखने को मिलता है सबसे खतरनाक एक्सपेरिमेंट जिसका सामना होगा चैप्टर 4 में। एंड फाइनली चैप्टर 4 का मेन विलन कौन है ये हमें पता चल चुका है। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जी हाँ, ये है चैप्टर 4 का मेन विलन। जैसा हमने सोचा था उससे काफी ज्यादा अलग है। एंड ये देखने में सिमिलर सीप यानी भेड़ की तरह दिखता है, लेकिन अगर आप लोगों ने इसके फेस को नोटिस किया होगा मिनी स्माइली क्रीचर्स की तरह है, यानी इसका फेस काफी ज्यादा मिलता जुलता है मिनी स्माइली क्रीचर से। एंड हमें यह भी नहीं पता कि मेन बॉस कितना बड़ा है और कितना छोटा है, इसके बारे में हमें यह भी नहीं पता कि ये कितना ज्यादा खतरनाक है। एंड आपको क्या लगता है कि चैप्टर 4 का मेन विलन ये होगा या नहीं? एंड क्या हमें इसके अलावा भी कोई और मेन बॉस देखने को मिल सकता है जो इससे ज्यादा खतरनाक दिखता हो और काफी ज्यादा बड़ा हो, एग्जाम्पल के तौर पे हगी बगी। और अगर आपके दिमाग में कोई से भी क्वेश्चन आ रहा हो इस वीडियो को लेके तो मुझे बताना जरूर। एंड इसके अलावा अगर आपको वीडियो जरा से भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करना।